हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल Vinit Education पे। वर्ल्ड ज्योग्राफी का पांचवा अध्याय, पृथ्वी का वायुमंडल एवं उसकी परतें। तो चलिए शुरू करते हैं। यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह का बेनिफिशियल वीडियो हमेशा आते रहेगा, जिससे आप लोग को काफ़ी बेनिफिट पहुंचेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट है, निम्नलिखित में से वह कौन सी वायुमंडलीय परत है जो मानव जीवन के लिए महत्वपूर्ण है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्षोभ मंडल, क्योंकि क्षोभ मंडल में जो गैसें सबसे भारी होती है वही रहती है, जैसे CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड। पृथ्वी के सबसे निचली सतह पर पाई जाती है। यह सूरज के प्रकाश को अवशोषित करता है। यही कारण है कि CO2 gas को ग्रीन हाउस गैस की श्रेणी में रखा जाता है और यह ग्लोबल वार्मिंग की जो घटना है उसके लिए सबसे ज़्यादा जिम्मेदार है। तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट है, वायुमंडल की किस परत से पृथ्वी के द्वारा भेजी गई रेडियो तरंग वापस पृथ्वी पर ही लौट आती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, आयन मंडल। आयन मंडल, इसमें आयन संबंधी गुण, इलेक्ट्रॉनिक गुण पाया जाता है, जिसके कारण पृथ्वी से कोई तरंग छोड़ा जाता है तो टकराकर पृथ्वी पर वापस आ जाती है, यानी रेडियो तरंग को परिवर्तित कर देती है। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस वायुमंडलीय परत को मौसम परिवर्तन की छत कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, क्षोभ मंडल, क्योंकि मौसम संबंधी घटनाएं घटने के कारण क्षोभ मंडल को मौसमी परिवर्तन की छत कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट है, पृथ्वी के वायुमंडल में पाई जाने वाली निम्न गैसों का सही आरोही क्रम क्या है? तो वायुमंडल का अर्थ ही होता है विभिन्न गैसों का मिश्रण, यानी बहुत सारा गैस। तो सही आरोही क्रम में पूछ रहा है तो सबसे अधिक गैस नाइट्रोजन गैस होगा, इसमें सबसे ज़्यादा पाया जाता है नाइट्रोजन, अठहत्तर point zero three percent first हो जाएगा। सेकंड है, इसके बाद यानी अठहत्तर परसेंट सीधे अप्रोक्स बोल सकते हैं। इसके बाद ऑक्सीजन लगभग इक्कीस परसेंट ऑक्सीजन, इसके बाद हो जाएगा आर्गन और जो जीरो दशमलव नाइन फोर परसेंट, और इसके बाद बाद सी ओ टू यानी carbon dioxide zero point zero three percent. इसके अलावा भी गैसें रहती है जिसमें हाइड्रोजन, हीलियम, ओजोन ये सब गैसें रहती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा B two one three four five. Next है कि क्षोभ मंडल में प्रति डिग्री सेल्सियस तापमान की कमी की दर क्या है? तो क्षोभ मंडल में ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान में कमी आती है। एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री तापमान है वो कम हो जाता है, या बोले तो एक किलोमीटर पर जीरो पॉइंट सॉरी सिक्स दशमलव फोर डिग्री सेल्सियस तापमान कम हो जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ पैंसठ मीटर। नेक्स्ट है सिक्स नंबर क्वेश्चन, सुमेलित करने बोल रहा है यहाँ पे क्षोभ मंडल। तो क्षोभ मंडल में मौसमी घटनाएँ घटती है, जिसमें बादल का गरजना, बिजली बरसना, ओ मतलब पानी गिरना, ये सब, बरसात होना, ये सब होती है इसमें। और इसके बाद है समताप मंडल। समताप मंडल वायु की उचित दशा, क्योंकि या, यहाँ जो है वो मौसम घटनाएँ हो नहीं होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वायु की उचित दशा। नेक्स्ट है कि मध्य मंडल, तो मध्य मंडल में सर्वाधिक ठंडी परत, इसका हो जाएगा सर्वाधिक ठंडी परत, क्योंकि ये बीच का परत है। इसके बाद आयन मंडल है, आयन मंडल जिसमें आयनिक गुण पाया जाता है, आयनिक मंडल। तो इस तरह से इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से सबसे अधिक ओजोन कहाँ केंद्रित है? सबसे अधिक ओजोन कहाँ केंद्रित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, स्ट्रेटोस्फीयर, या बोले तो समताप मंडल। समताप मंडल में ओजोन परत लगभग 15 से 35 किलोमीटर के बीच मोटी परत के रूप में मिलती है, जो अल्ट्रावायलेट किरण है उसको क्या करती है, रोकती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, समताप मंडल या स्ट्रेटोस्फीयर। नेक्स्ट है पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व कहाँ पे होता है? तो क्षोभ मंडल में। इसका राइट आंसर हो जाएगा क्षोभ मंडल। इसका डेंसिटी है वो सबसे हाई होता है, इसका डेंसिटी हाई होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ई। नेक्स्ट है नाइन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी गैस सौर विकिरण के परागमय तथा पार्थिव विकिरण के लिए अपरागमय है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा CO two, carbon dioxide, D. Next है टेन नंबर क्वेश्चन की पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन है वो सत्य है? तो चलिए देखते हैं। क्षोभ मंडल की ऊंचाई 18 किलोमीटर तक विस्तृत है, ये बिल्कुल सही है। उल्का संबंधी घटनाएँ मध्य मंडल में घटित होती है, ये भी बिल्कुल सही है। वही मंडल में जो सबसे ऊपरी है वो 3600 किलोमीटर है, तो ये गलत है, छत्तीस हजार किलोमीटर तक है वही मंडल, तो ये गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है आयन मंडल 604 किलोमीटर तक फैला है, ये भी बिल्कुल गलत है, 604 नहीं बल्कि 640, और ये हो जाएगा छत्तीस हजार। तो इस तरह से ये दोनों गलत हो जाएगा। इसमें सत्य पूछ रहा है तो ये और भी इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी ई। नेक्स्ट है कि वायुमंडल की परतें को सही क्रमानुसार व्यवस्थित करने बोल रहा है, तो इसमें सबसे पहले आ जाएगा ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, सबसे पहले आ जाएगा क्षोभ मंडल आ जाएगा, क्षोभ मंडल के बाद समताप मंडल, इसके बाद मध्य मंडल, आयन मंडल, इसके बाद सबसे लास्ट में वही मंडल, सबसे ऊपर मंडल है जो, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट है, ओजोन परत का फैलाव विस्तृत है। ओजोन परत है वो कहाँ तक फैला हुआ है? तो ओजोन परत, इसका राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह से पैंतीस किलोमीटर, पैंतीस किलोमीटर तक। कहाँ? तो समताप मंडल में। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, वायुमंडल में ऊंचाई बढ़ने के साथ जलवाष्प की मात्रा में क्या परिवर्तन होता है? तो ऊंचाई बढ़ेगा तो तापमान क्या होगा, कम हो, कम होगा और जलवाष्प की मात्रा क्या हो जाएगी, घट जाएगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, घटती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से वायुमंडल का सर्वाधिक अस्थायी तत्व कौन सा है? तो वायुमंडल का सर्वाधिक अस्थायी तत्व है वो जलवाष्प है। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, वायुमंडल के विभिन्न परतों में विभाजन का आधार क्या है? घनत्व के आधार पर बांटा गया है, या वायुदाब, या संगठन, या तापमान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तापमान, डी। नेक्स्ट है, वायुमंडल में पाई जाने वाली अक्रिय गैसों में सर्वाधिक मात्रा किसकी है? तो सर्वाधिक मात्रा आर्गन की है, जो वायुमंडल का जीरो दशमलव नाइन फोर परसेंट है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, आर्गन। नेक्स्ट है, सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि वही मंडल के बारे में जो सबसे ऊपर का है के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? चलिए देखते हैं। यहाँ हल्की गैसें पाई जाती है, ये बिल्कुल सही है, यहाँ हल्की गैसें पाई जाती है। नेक्स्ट है, इसकी कोई ऊपरी सीमा तय नहीं है, ये बिल्कुल सही है, सबसे ऊपर का है तो इसका सीमा 640 से ऊपर जितना आप ले जा सकते हैं। इसमें ध्रुवीय उपग्रह 700 से 1100 किलोमीटर तक बीच स्थापित किए जाते हैं, तो ये बिल्कुल सही है। इसमें दो प्रकार के उपग्रह छोड़े जाते हैं, एक ध्रुवीय उपग्रह और दूसरा भूस्थगित कक्षा के उपग्रह। तो नेक्स्ट है कि इसमें भूस्थगित कक्षा के उपग्रह 3600 किलोमीटर के बीच स्थापित किए जाते हैं, ये भी बिल्कुल सही है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ई, इसमें से सभी। नेक्स्ट है, वायुमंडल में सर्वाधिक ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? तो कहाँ पाया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, समताप मंडल में पाया जाता है। नेक्स्ट है, उन्नीस नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो बोल रहा है कि वह क्षेत्र जो क्षोभ मंडल तथा समताप मंडल के बीच स्थित है वह क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है? क्षोभ सीमा कहलाता है। नेक्स्ट है, लास्ट क्वेश्चन है, सुमेलित करने बोल रहा है सूची वन को सूची टू से। यहाँ पे गैस का नाम दिया गया है तथा वायुमंडल में कितना परसेंट तक फैला है। तो नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का वायुमंडल, वायुमंडल में अठहत्तर परसेंट है, अठहत्तर पॉइंट एट परसेंट या अठहत्तर परसेंट बोल सकते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड यानी C O two, C O two की मात्रा zero point zero three percent होता है, इसका हो जाएगा फोर।
ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का मात्रा लगभग 21 परसेंट यानी बीस दशमलव नाइन थ्री परसेंट। ऑर्गन जो एक प्रकार का अक्रिय गैस है, अक्रिय गैस है, ये हो जाएगा जीरो दशमलव नाइन थ्री परसेंट या जीरो दशमलव नाइन फोर परसेंट भी बोल सकते हैं। तो इस तरह से इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। तो I hope आप लोग के सीरीज काफ़ी पसंद आया होगा। आपको वीडियो अच्छी लगी है, मेहनत अच्छी लगी है तो प्लीज़ जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.